जय श्री कृष्ण, नमस्कार। आज आपको बताएं हम युवाओं और भूतपूर्व युवाओं में सेक्स की कमजोरी और उसके कारण, जिसमें निर्बल व्यक्ति भी है और सबल व्यक्ति भी है। सेक्स के सबल व्यक्ति की क्या समस्याएं हैं और सेक्स के निर्बल व्यक्ति की क्या समस्याएं हैं, पर यह जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, ताकि इन दोनों प्रकार के लोगों में एक संतुलन बनाए रखें और उनका जीवन बहुत मधुर अच्छा चलता रहे। आपने सुना होगा एक नवरंग फिल्म का गीत, सचमुच न मार मुझे पिचकारी की धार, कोमल तन है सजन सह सके न ये मार, तू है बड़ा अनाड़ी गंवार, दे दिल की धड़कनों पे धिनक धिनक ताल। अर्थात वो लोग जिन्होंने अपनी भरी जवानी में जो एकांत आनंद लिया है, वो ये गीत कोई बोल नहीं समझ सकेंगे। वही समझ सकेंगे जिनके पास में आप ये मान लीजिए होली का त्यौहार आना है और उससे पूर्व संग्रह किया हुआ रंग और वो पिचकारियाँ और वो पिचकारी की धार होली के दिन जो खेली जाती है, होली के अवसर पर जो खेली जाती है, उसका संग्रह है तो कृष्ण राधा के साथ, गोपियों के साथ वो आराम से होली खेलेगा और रंग गुल्ले रंग लगाएगा। इस प्रकार जिन लोगों ने होली से पहले अपने रंग को उड़ा दिया है, पिचकारी की धार को कमज़ोर कर दिया है, वो होली नहीं खेल सकते। और एक अत्यधिक संग्रह किया हुआ है उस व्यक्ति में भी समस्याएं आती है। क्या समस्या आती है ये जाने। आप देखिए कि दो प्रकार के लोग हैं, निर्बल और सबल। निर्बल व्यक्ति और सबल व्यक्ति की एक समझाने के लिए एक कहानी छोटी सी बता रहा हूँ, उसके माध्यम से आप समझें। उल्लू, उल्लू अर्थात मौत का प्रतीक भी माना जाता है। उल्लू को अच्छा भी नहीं मानते और ग्रामीण क्षेत्र में जो भी रहते हैं और जहाँ उल्लू बोलता है तो इंसान पता लगा देता है कि अब मौत निकट है, किसी न किसी व्यक्ति की गांव में एक मौत होगी। अर्थात दो उल्लू दो अपने आहार को लेके आए, पहाड़ी बाग था, पेड़ के एक डाली के ऊपर दोनों बैठे। एक उल्लू के मुख में चूहा था, एक उल्लू के मुख में सांप था।
ये मान लीजिए कि एक उल्लू जिसके मुख में सांप है वो लालायित होता है, इंद्रियों से कमजोरी के कारण उसे ये पता नहीं कि मैं मर रहा हूँ, मुझे मौत गले लगा रही है, फिर भी वो आनंद के चक्कर में, इंद्रिय भोग के चक्कर में उस चूहे को देख रहा है कि खाने का भोजन आ गया। ठीक वैसे ही एड्स, गोनोरिया, सुजाक से पीड़ित व्यक्ति या ये होने की संभावना नजर आते हुए व्यक्ति वो सेक्स के प्रति लगाव में मग्न रहते हैं और उनका दिमाग एक ही काम करता है कि इस भोग को भोगा जाए। पर मेरे मित्रों, ये अनुचित है और मौत से भी ज़्यादा डर उस कमज़ोर व्यक्ति को लगता है जैसे दूसरे उल्लू के मुख में चूहा बैठा है और वो उस मौत के निकट है, पर मौत से डर नहीं लग रहा उसको, उसको डर लगता है उस सांप से। मौत से भी ज़्यादा जो डर लगता है वो भय से। अर्थात दोनों में विकृतियां हैं, इसलिए संतुलन बैठाने का एक ही तरीका है, आप आपके निकट किसी भी वैद्यराज जी से, होम्योपैथिक डॉक्टर, आयुर्वेदिक डॉक्टर, प्राकृतिक डॉक्टर, यानी जो भी चिकित्सा मिले या साइकोलॉजिस्ट, आप उनसे संपर्क कीजिए और अपना ये ओवर कॉन्फिडेंस या अंडर कॉन्फिडेंस जो भी है उनको बाहर निकालिए और एक स्वस्थ व्यक्ति बनिए। उसके बाद अगर आपको कोई समस्या आती है आप टिप्पणी कीजिए, जवाब देंगे। और जो मेरे नंबर पीछे दिख रहे हैं उस पर व्हाट्सअप कीजिए, सशुल्क सेवा ली जाएगी। पर बड़े आपको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होगी, डाइट रिलेटेड प्रॉब्लम होगी या मेडिसिन प्रॉब्लम, आयुर्वेदिक मेडिसिन प्रॉब्लम होगी, हम उसका जवाब आपको देंगे। फ़ोन न करें, फ़ोन से हम परेशान हो जाते हैं, ऑफलाइन में हमें दुविधा होती है और सभी फ़ोन अटेंड करना हमारे लिए संभव नहीं है। एसएमएस वही लोग करें जिन्हें परामर्श की आवश्यकता और शुल्क देने की क्षमता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री कृष्ण, जय श्री रामाकृष्ण।